वैसे तो Contested Divorce यानी कि एक तरफा तलाक लेना है जो आसान होता नहीं है, पर यहाँ पे अगर पति के पास में ये सब है जो मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, अगर पति ने पहले से ये काम कर रखा है, केस के अंदर अगर पति के द्वारा ये सारी बातें रखी जाती है और कोर्ट के द्वारा पति के द्वारा रखी हुई बातों के ऊपर अगर अमल किया जाता है, उनको अगर गहराई से देखा जाता है, तो यहाँ पे Contested Divorce यानी कि एक तरफा तलाक लेना भी है जो बहुत आसान हो जाता है। तो किस तरीके से Contested Divorce यानी कि एक तरफा तलाक लेना आसान हो जाता है, कि आप बातें इस जजमेंट के अंदर कही गई है, पति के फायदे का 100% जजमेंट है, 100% वीडियो, इसलिए अंत तक पूरा वीडियो देखना है तभी पूरी जानकारी समझ में आएगी, क्योंकि आधे अधूरे वीडियो से कोई भी जानकारी समझ में नहीं आती है। तो अंत तक बने रहना है, पूरी जानकारी का फायदा उठाना है। पहले इस वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को शेयर भी करना है। वीडियो को देखने के बाद में आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि बहुत से मामलों के अंदर आजकल क्या देखने को मिल रहा है। ये देखने को मिल रहा है कि पत्नी के द्वारा पति के ऊपर एक प्रेशर डालने के लिए, एक दबाव डालने के लिए उसके ऊपर है जो बहुत सारे आरोप है जो लगा दिए जाते हैं कि यहाँ पे पति के द्वारा मेरी हर बात है जो मानी जाए, जैसा मैं बोलूँ वैसा पति को यहाँ पे करना पड़े। तो इसी मकसद से है जो पति को प्रेशराइज किया जाता है झूठे केस डाल के, उसके ऊपर है जो विभिन्न प्रकार के आरोप लगाए जाते हैं। पति के साथ में पति के जो फैमिली मेंबर है, रिलेटिव है, उनको भी यहाँ पे दबाने की कोशिश है जो की जाती है। ये एक प्रैक्टिकल बात है, बहुत से मामलों के अंदर ऐसा ही देखने को मिल रहा है। देखो कौन सी पत्नियों को फायदा मिलता है जो सच्चे केस करती है, यानी कि रियल में जिन पत्नियों के साथ में एक्चुअल में घटना होती है, उनके ससुराल वाले, उनके पति है, उनके साथ में रियल में गलत करते हैं। यहाँ पे अगर उन पत्नियों के ग्राउंड मजबूत है तो बिल्कुल उन पत्नियों को 100% फायदा मिलता है। यानी कि जो भी वो आरोप लगा रही है, जिस भी एक्ट के अंदर वो जा रही है, जो भी वो केस कर रही है और जिस भी केस के अंदर वो फायदा उठाना चाहती है, उनको पूरा पूरा फायदा है, जो पूरा पूरा कानून का साथ है जो उनको मिलता है। पर यहाँ पे अगर पत्नी झूठे केस करती है, आजकल देखो कानून के हाथ है जो बहुत लंबे हैं, पुलिस और कोर्ट है, उन सभी को अच्छे से पता होता है कि यहाँ पे गलती किसकी है। पर यहाँ पे देखो पत्नी इस बात को सोचती नहीं है, वो ये सोचती है कि यहाँ पे आरोप में लगा के रखूंगी, क्या पता मेरे पक्ष में वो रिजल्ट आ जाए। पर ऐसा नहीं है, आजकल है जो न्याय उन्हीं के पक्ष में जाता है जो गलत नहीं है। तो इस मामले के अंदर क्या होता है, पति के द्वारा Contested Divorce यानी कि एक तरफा तलाक के लिए अप्लाई किया जाता है सेक्शन 13 के अंदर, और उसके अंदर मेंटल क्रुएल्टी ग्राउंड है जो रखा जाता है पति के द्वारा। अब फैमिली कोर्ट के अंदर ये मामला है जो डाला जाता है, पर फैमिली कोर्ट के द्वारा पति को है जो कोई भी फायदा नहीं मिलता है। पति की जो पिटीशन होती है डाइवोर्स की, उसको फैमिली कोर्ट के द्वारा डिसमिस कर दिया जाता है। फिर पति के द्वारा हाई कोर्ट जाया जाता है, हाई कोर्ट में अपनी बात रखी जाती है, वहाँ पे सारे ग्राउंड फैक्ट्स वगैरह उन सभी को हाई कोर्ट के द्वारा गहराई से देखा जाता है। ये पाया जाता है कि यहाँ पे पत्नी ने पति को कई बार है जो ऐसी धमकियां दी है, पति को परेशान किया है, झूठे केसों में फंसाने की धमकी दी है और साथ में पत्नी ने ऐसे कई सारे आरोप लगा के पति के जो फैमिली मेंबर है उनके ऊपर भी कंप्लेंट डाली है और उन कंप्लेंट को है जो पत्नी ने वापस भी ली है, पुलिस का सहयोग लेके और पति को यहाँ पे अरेस्ट भी करवाया है। तो इन सभी से है जो पति को काफ़ी कुछ है जो नुकसान भुगतना पड़ा है। नुकसान इस तरीके से भुगतना पड़ा है कि पति की यहाँ पर रेपुटेशन डाउन हुई है समाज के अंदर एक रेपुटेटेड पर्सन होते हुए। तो इन सभी को एक मेंटल क्रुएल्टी का पार्ट माना जाता है हाई कोर्ट के द्वारा कि यहाँ पे पत्नी ने पति के साथ मेंटल क्रुएल्टी की है, मेंटली हरासमेंट किया है। और पिछले सात साल से है जो पति पत्नी अलग भी रह रहे हैं, मतलब इनकी मैरिज है जो डेड हो चुकी है। और यहाँ पे जो भी आरोप पत्नी के द्वारा लगाए गए हैं पूरे के पूरे है जो बेबुनियाद है। पति को परेशान करने का पूरा पूरा मकसद है जो पत्नी का रहा है। तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए हाई कोर्ट के द्वारा पति को Contested Divorce यानी कि एक तरफा तलाक है जो दे दिया जाता है। तो ये जानकारी यहाँ पे समझ में आ गई होगी कि अगर आपकी पत्नी भी आपके साथ में अगर मेंटल क्रुएल्टी, मेंटल हरासमेंट वगैरह कर रखी है और इस जजमेंट से मिलता हुआ अगर आपका मामला है, इस जजमेंट की हेल्प ले सकते हैं। तो इस जजमेंट का लिंक है जो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं, जान सकते हैं कि मामला क्या है, आपके समझ में आ जाएगा। वीडियो को आप जरूर लाइक करें और शेयर भी करें जो और लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके, वो भी फ़ायदा उठा सके। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।